तो आज आज का जो टॉपिक है वो है 3D in Photoshop. Guys देखिए, Photoshop के अंदर हम 3D में कैसे काम करते हैं, मतलब 3D object कैसे बनाएंगे, 3D object को कैसे एडिट करेंगे, कैसे मैनिपुलेट करेंगे, ये सब हम आज इस tutorial में सीखने वाले हैं। इस tutorial में हम चार बड़े एग्जाम्पल करके देखेंगे, जैसे कि मैं इमेज से डायनासोर बनाऊंगा, डायनासोर की इमेज से 3D में हम कैसे कन्वर्ट करेंगे डायनासोर को, वो हम सीखेंगे। यहाँ तक कि हम एक गिलास बनाएंगे स्टील का लैथ से, वो भी 3D से बनाएंगे। इसके अलावा इसमें कुछ बने बनाए ऑब्जेक्ट भी हैं, जैसे क्यूब है, सोडा कैन है, बोतल है, बहुत सारे ऐसे अलग-अलग तरह के ऑब्जेक्ट हैं जो इसमें बने बनाए भी हैं। तो हम इन सब चीज़ों को 3D में यूज़ करके देखने वाले हैं। गाइज ये बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है tutorial, बहुत इंटरेस्टिंग। तो चलिए इसका प्रैक्टिकल करके देखते हैं ये कैसे काम करता है। Welcome back. तो गाइस देखिए, ये है 3D menu. 3D menu के अंदर बहुत सारे ऑप्शन हैं। इन सारे ही ऑप्शन को हम यूज़ नहीं करेंगे, हम चंद ऑप्शन यूज़ करेंगे जो हमारे यहाँ पर प्रैक्टिकली यूज़ होंगे। ठीक है, इसमें ये जो 3D के जितने ऑप्शन हैं ये दूसरे सॉफ्टवेयर से मिलकर भी यूज़ होते हैं, जैसे 3ds Max, Maya, Blender, ये अलग-अलग तरह के जो 3D के सॉफ्टवेयर्स हैं उनसे उनके ऑब्जेक्ट पर, यानी उनके जो फाइलें हैं, उनकी फाइलें, उन पर भी यहाँ पर काम किया जाता है। मटेरियल्स का, मैट पेंटिंग का, कलर्स का काम किया जाता है। लेकिन मैं यहाँ पर कुछ चीज़ें आपको करवाने वाला हूँ जो कि बहुत ही आपको अच्छी लगेंगी और आपको लगेगा कि ये बहुत यूज़फुल है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले देखिए, हमने यहाँ पर देखो ये रखा हुआ है, एक इमेज रखी हुई है। देखो एक क्यूब है, है ना, एक इमेज है क्यूब, और इस क्यूब को हम 3D में कन्वर्ट करना चाहते हैं, 3D में। तो 3D में कन्वर्ट करने के लिए सिंपल यहाँ पर देखिए 3D में चलिए और यहाँ पर न्यू मैश फ्रॉम लेयर यहाँ पर जाइए और देखिए यहाँ पर मिलता है आपको मैश प्रीसेट। ठीक है, मैश प्रीसेट में एक तो मिलता है कॉन, दूसरा मिलता है क्यूब रैप। क्यूब रैप कर दीजिए, क्यूब करेंगे तो खाली क्यूब बनेगा, क्यूब रैप करेंगे तो देखो क्या बनने वाला है। क्यूब रैप जैसी करेंगे तो देखो रैप चारों तरफ रैप भी हो जाएगा और क्यूब भी बन जाएगा। तो देखो ये हो गया। अब देखो ये जो हमारा बना ये 3D object बन चुका है। देखो यहाँ पर लेयर में देखे जाके आप ये 3D object बन चुका है। अभी 3D object जो बना है देखो इसको हम 3D टूल से मूव कर सकते हैं। देखो ये 3D ऑर्बिट टूल है, देखो कैमरा ऑर्बिट टूल, देखो ये रोलिंग टूल है, रोल टूल। इसके अलावा देखो ये पेन टूल है, ये देखो जूम टूल है, ये स्लाइड टूल है और ये जूम टूल है। ठीक है, अब देखो सबसे पहले हम यही टूल ले लेते हैं। देखो ये वाला ऑर्बिट टूल, ऑर्बिट टूल में हम थोड़ा सा इसको घुमाते हैं। देखो ऐसे, देखो ये घुमाया हमने, देखो ये देखो घुमाया हमने, देखो 3D बन गया। देखो ये भी 3D हो गया, देखो इधर भी, इधर भी, इधर भी, चारों तरफ ये एक बॉक्स बन गया, 3D बॉक्स। ठीक है, इसको आप यहाँ से देखो इस तरह से मूव कर सकते हैं, देखो ऐसे ऐसे मूव कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ से आपको पेन कर सकते हैं, देखो इसको ऐसे पेनिंग कर सकते हैं। ठीक है, इस तरह से आप बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर कर सकते हैं। इसे जूम इन जूम आउट कर सकते हैं, देखो इसे ऐसे जूम इन जूम आउट कर सकते हैं। तो ये हमारा इस तरह से 3D का एक हमारे पास क्या बन गया, ऑब्जेक्ट बन गया। जैसे कि पहले हमारे पास खाली प्लेन था, अब देखो ये क्यूब बन गया। ठीक है, पहली चीज़ क्लियर हुई क्यूब। अब दूसरा देखते हैं। दूसरा देखो मैंने यहाँ पर रखा हुआ रैप, देखो ये देख रहे हैं रैपर है। रैपर को मुझे क्या करना है, एक पेप्सी की कैन बनानी है, पेप्सी कैन। तो इसका भी देखो यहाँ पर बना बनाया 3D में चले और देखो यहाँ पर न्यू मैश फ्रॉम लेयर और देखो मैश प्रीसेट और देखो यहाँ पर सोडा कैन मिलेगी आपको, देख रहे हैं सोडा कैन, इस पर क्लिक कर दीजिए। देखिए जैसे ही आपने क्लिक किया देखो ये सोडा कैन बनकर तैयार हो गई। देखो ये देख रहे हैं आप, ये सोडा कैन देखो इस तरह से बनकर तैयार हो गई, ठीक है। तो दूसरे आपको समझ में आया ये सोडा कैन बन गई। अब देखते हैं ये है देखो डायनासोर। अब डायनासोर को क्या है, देखो मैंने ये अलग लेयर पर रखा हुआ है, देखो पीएनजी लेयर अलग है, देखो देख रहे हैं आप ये अलग है। अब मैं इस लेयर पर, ये जो अलग लेयर है इसके ऊपर मैं 3D डाल रहा हूँ। देखो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर चलता हूँ। अब की बार मैं यहाँ पर मैश में नहीं चलता, मैं यहाँ पर करता हूँ देखो new three D extrusion from selected layer, मैंने ये किया। जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूंगा तो देखो ये एक्सट्रूड हो जाएगा। देखो आप ये एक्सट्रूड हो गया, देखो घुमा के देखो हो गया एक्सट्रूड। देखो यहाँ पे देखिए कितना एक्सट्रूड हो गया। तो देखो ये इतना एक्सट्रूड हो रहा है, इसको हम कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं और एक्सट्रूशन पर काम भी कर सकते हैं। तो देखो ये लेयर टू है, ये लेयर टू के आगे आप डबल क्लिक कीजिए, जैसे डबल क्लिक करेंगे ये प्रॉपर्टी खुल जाएगी। देखो यहाँ पर आपके एक्सट्रूशन के तरीके मिल जाएंगे, देखो कितना कितना एक्सट्रूड करना है और क्या क्या करना है। अभी इन प्रीसेट को हम यूज़ नहीं कर रहे हैं, हम एक्सट्रूशन को कम करना चाहते हैं। देखो यहाँ पे एक्सट्रूशन डेप्थ को कम कर दीजिए। देखो यहाँ से जैसे ही कम करेंगे देखो ये कम हो रहा है, देखिए आप कम हो गया एक्सट्रूशन, देखो है ना। और आप कितना कम करना चाहते हैं ये भी आप यहाँ से कर सकते हैं। देखो ऐसे जितना कम या ज़्यादा करना चाहें वो आप कर सकते हैं, ठीक है। अब देखिए ये तो हमने एक्सट्रूशन को कम करना हुआ, ठीक है। यहाँ से भी आप चेंजेस कर सकते हैं। देखो यहाँ से क्या क्या चेंजेस कर सकते हैं, देखो ये कर सकते हैं आप। देखो ये करेंगे तो देखो एक्सट्रूजन भी हो रहा है और देखो ये थोड़ा सा यहाँ पर देखो बेबल भी हो रहा है, ठीक है। अब मैं चाहता हूँ खाली बेबल बेबल, मैं एक्सट्रूजन नहीं चाहता, इस पर क्लिक कर दीजिए। देखो एक्सट्रूजन खत्म हो गया, बेबल आ गया, देखो पूरा खाली बेबल देखो आगे, देखो ये। अब मुझे क्या करना है, ये एक तरफ को बेबल हुआ, दोनों तरफ को बेबल करना है। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, अब देखो यहाँ पर आप चलते हैं, देखो ये तो है देखो मैश, ठीक है, ये है देखो डिफॉर्म और ये है देखो कैप। कैप में चलते हैं। कैप में जाने के बाद यहाँ पर देखो फ्रंट एंड बैक ये मिल रहा है आपको। अब देखो नीचे आप देखिए स्ट्रेंथ, स्ट्रेंथ को आप बिल्कुल जीरो करिए, पहले जीरो कर दिया। अब दोबारा से आप इसको करिए, देखिए दोबारा से आप चलिए तो दोनों तरफ होगा। देखो क्यों, क्योंकि फ्रंट एंड बैक दोनों है, दोनों तरफ जा रहा है। देखो ये, अब देखो ऐसे आप कितना आप करना चाहें वो आप कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए मैंने ये ट्वेंटी फाइव परसेंट ही कर दिया, ट्वेंटी फाइव परसेंट से अब देखो ये ऐसे देख, देख रहे हैं आप, ये देखो इधर भी और देखो इधर भी बेबल हो गया। देखिए बन गया, बन गया डायनासोर, देखो प्रॉपर डायनासोर बन गया। मतलब इस तरह से हम 3D में यूज़ कर सकते हैं डायनासोर को। अब थोड़ा ज़्यादा लग रहा है मुझे, थोड़ा कम करना, ट्वेंटी कर दो ऐसे, ये ठीक है। ओके, इसको मैं क्लोज कर रहा हूँ। अब देखो ये मैंने यहाँ पर रखा इस तरह से और मैं जो है इसे इस इधर ले आता हूँ, इधर ले आता हूँ। अब देखो इस डायनासोर को मैं किसी दूसरी इमेज पर रख देता हूँ, दूसरी इमेज पर। तो एक हम फोटो खोलते हैं यहाँ से, और फोटो मेरे पास ये फोटो है, मैंने खोल लिया। और डायनासोर वाले को देखो ये डायनासोर है, इसके हम डुप्लीकेट कॉपी कर लेते हैं। यहाँ से लेयर में चलते हैं और इसको अब राइट क्लिक करके डुप्लीकेट करते हैं, डुप्लीकेट लेयर। और ये कौन सी थी, ग्रुप फोटो, ग्रुप फोटो में हम इसको कॉपी कर लेते हैं, ग्रुप फोटो में। ओके, तो डुप्लीकेट कर दिया। अब हम चलते हैं ग्रुप फोटो में, तो देखो यहाँ पर हमें ये मिल जाता है। अब देखो इसको हम थोड़ा सा मूव करके इधर रखते हैं, ये देखिए हो गया डायनासोर। ये देखो लोग डायनासोर लग रहा है, नहीं लग रहा, मतलब फोटो से हमने 3D बना दिया। इसको आप किधर भी मूव करेंगे आप देखो ऐसे, ये देखो ऐसे, ये देखो सेंटर पॉइंट से। क्लियर समझ आया? तो अब देखो ये हो गया डायनासोर। तो अब मैं आपको दिखाता हूँ लेथ। लेथ से हम क्या करेंगे, देखो स्टील का गिलास है, इसको बनाएंगे, इस स्टील के गिलास को बनाएंगे लेथ से। लेथ से सबसे पहले हम क्या करते हैं, इसका ना एक पाथ बना लेते हैं। पाथ बनाने के लिए थोड़ा जूम कर लें, और देखो जूम करने के बाद देखो यहाँ पर, हम्म, यहाँ चलते हैं पेन टूल, और पेन टूल से हम यहाँ पर बनाते हैं देखो ऐसे पाथ, ये हमने बनाया। यहाँ चलते हैं, ये देखो, देखिए ये हमारे पास हो गया। अब देखिए ये मेरे पास बन गया। मैं यहाँ से ये टूल ले लेता हूँ, ये वाला, इसको सेलेक्ट किया मैंने। सेलेक्ट करने के बाद में देखो यहाँ पर आए और इसको कॉपी कर लेते हैं। कॉपी, ऑल्ट प्रेस करके मैंने इसको कॉपी किया, शिफ्ट दबा के सीधे ले गए ऐसे, देखो आगे की तरफ यहाँ पर ले आए, और इसके बाद दोनों को सेलेक्ट किया इन्हें, और पेन टूल से मैंने यहाँ पर इसको, इस पेन टूल से दोनों को जोड़ दिया, देखो ऐसे। और बीच में एक मैंने यहाँ पर क्लिक किया और इसके बाद इसे जो है ऊपर कर दिया, थोड़ा जूम किया, जूम करके इसको ऊपर कर लेते हैं ऐसे, देखो ये किया। नीचे आते हैं, नीचे आने के बाद देखो यहाँ पर ये हमारे पास बन गया। इसको थोड़ा ऊपर ऐसे करेंगे और इसको थोड़ा यहाँ से ऊपर करेंगे ऐसे, और इन दोनों को भी हम यहाँ पर ऐसे ऐड कर देंगे कनेक्टिविटी, देखो इस तरह से ये हमने कर दिया। अब देखो ये हमारे पास हो गया। अब हमें क्या करना है, सिंपल से देखो इसको, ये पाथ है, देखो इससे हमने पाथ को सेलेक्ट किया हुआ है। पाथ सेलेक्ट करने के बाद में हमने 3D में जाना है और देखो यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है new 3D extrusion from selected path, हमने बस इस पर क्लिक करना है। जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे देखो पाथ, देखो अब देखो यहाँ पर ये पाथ हो गया, देखो है ना। अब ये जो एक्सट्रूशन हो रहा है, इस एक्सट्रूशन को हमने नहीं करना, हमें लेंथ घुमाना है, पूरा राउंडेड घुमाना है। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, इस पर डबल क्लिक करते हैं, इसकी प्रॉपर्टीज में चलते हैं और यहाँ पर देखिए सबसे पहले देखो ये, ये देख रहे हैं डिफॉर्म, यहाँ पर आप चलेंगे डिफॉर्म, डिफॉर्म में चलते हैं और डिफॉर्म में जाने के बाद देखो यहाँ पर ये एक्सट्रूजन जो लेंथ है इसको हम कर देते हैं जीरो, एक्सट्रूशन जीरो हो गया, एंटर करें, देखो जीरो, ये जीरो हो गया। अब कोई एक्सट्रूड नहीं है, बिल्कुल जीरो है इसकी वैल्यू। हम नीचे चलते हैं नीचे, और नीचे जाने के बाद देखो ये एक्सिस है हॉरिजॉन्टल एंगल। अब हॉरिजॉन्टल एंगल को करने से पहले क्या करें, ये राइट साइड में देखो ये डिफॉर्म है, डिफॉर्म एक्सिस, डिफॉर्म एक्सिस के लास्ट वाला पॉइंट, लास्ट वाला राइट साइड का पॉइंट आपने क्लिक करना है, जिससे कि यहाँ से घूमे, इस राइट साइड वाले से घूमे, इसको सेंटर समझे। अब हम चलते हैं नीचे, और नीचे जाने के बाद देखो यहाँ से घुमाते हैं, देखो तो घूम रहा है। देखो अब तो कितना आपको करना है, मैंने कर दिया 180 डिग्री, तो देखो 180 डिग्री जैसे करेंगे देखो 180 डिग्री हो गया, देखो आप नीचे हाँ हाफ हो गया, देखो बन गया हाफ। अब इसे हम करते हैं देखो 360 डिग्री, देखो यहाँ से अगर हमने कर दिया 360 डिग्री तो देखो पूरा घूम गया, देखो ये पूरा गिलास बन गया, बन गया गिलास। तो इस तरह से हम इसे 3D का देखो ऐसे गिलास बना सकते हैं। देखो ये ये गिलास बन गया। अब इसको क्लोज करते हैं और देखो इसको थोड़ा सा मैं इधर लेकर आता हूँ, देखो यहाँ लेकर आता हूँ ऐसे। अब देखो हम इस लेयर को एक्सपोर्ट कर सकते हैं, यानी इस ऑब्जेक्ट को एक्सपोर्ट कर सकते हैं। कहाँ कर सकते हैं? किसी भी 3D सॉफ्टवेयर के लिए। चलिए हम चलते हैं 3D में, और 3D में जाने के बाद देखो यहाँ मिलता है एक्सपोर्ट 3D लेयर। हमने इस पर क्लिक किया। क्लिक करने के बाद देखो ये अलग-अलग तरह के आपको क्या मिल जाएंगे, फॉर्मेट मिल जाएंगे। देखो गूगल अर्थ के लिए फॉर्मेट मिल जाएगा, ओपन जीएल ट्रांसमिशन फॉर्मेट मिल जाएगा, देखो वेव फॉर्म मिल जाएगा, ओबीजे। अभी मैं क्या कर रहा हूँ, मैं कर रहा हूँ एसटीएल। एसटीएल जो होता है ये कॉमन एक फॉर्मेट है जो आपको कहीं भी खुल जाएगा, यहाँ तक कि आपके थ्री डी पेंट में भी खुल जाएगा और आपके थ्री डी प्रिंटर के लिए भी यही होता है। मैंने इसको क्लिक किया, ओके किया। ओके करने के बाद देखो अब इसको कहाँ पर सेव करना है, मैं यहाँ पर थ्री डी के अंदर ही इसको सेव कर रहा हूँ, इसी में सेव कर लेता हूँ। और सेव करने के बाद देखो इसको मिनिमाइज़ करते हैं। मिनिमाइज़ करके चलो हम वहाँ पर इसको खोल लेते हैं थ्री डी वाले को। थ्री डी वाले को मैंने खोला, देखो स्टील ग्लासेस नाम से आगे। देखो इसको ओपन करो, राइट क्लिक करके ओपन विद पेंट थ्री डी मैंने इसको क्लिक कर दिया। पेंट थ्री डी में जब जाके हम देखेंगे देखो ये, देखो ये यहाँ पर आ जाता है, देखो ये आ गया। अब देखो थ्री डी व्यू को ऑन करते हैं, थ्री डी व्यू ऑन करके आप देखो यहाँ से देख सकते हैं, देखो ये बिल्कुल थ्री डी देख रहे हैं आप, ये इस तरह से देखो मिल गया हमें थ्री डी। तो अब हम क्या करते हैं, देखो इस तरह से हम ला सकते हैं किसी भी थ्री डी ऑब्जेक्ट को वहां से और किसी कहीं भी एक्सपोर्ट कर सकते हैं। मैं इसको क्लोज कर रहा हूं और क्लोज करने के बाद इसको भी मैं यहां से बंद कर रहा हूं और यहां से इसको ओपन कर लेता हूं। ठीक है, अभी ये समझ आया आपको सारी बातें जो मैंने बताया आपको, चार एग्जाम्पल। ठीक है, चार एग्जाम्पल मैंने करके दिखाए। अब मैं आपको थ्री डी के जो ऑप्शन बचते हैं, जो छोटे-छोटे ऑप्शन हैं, वो मैं आपको करा के इसमें दिखा देता हूँ। तो चलिए एक नई फाइल ले लेते हैं, न्यू फाइल। न्यू फाइल लेने के बाद में देखो यहाँ से हम ले लेते हैं टू थाउजेंड, टू थाउजेंड पिक्सल, हमने ये ले लिया और इसका बैकग्राउंड हम ये करते हैं और इसके बाद में हम इसमें कुछ भी लिख देते हैं, टेक्स्ट लिखते हैं, देखिए, ठीक है, और इसको सेलेक्ट कर लेते हैं, साइज करते हैं सात सौ पचास, हमने ये कर दिया। इसको सेंटर में रखते हैं, शिफ्ट दबाकर दोनों को सेलेक्ट करते हैं और सेंटर सेंटर हम यहाँ पर कर देते हैं। देखो ऐसे ये सेंटर में हो गया। ठीक है, अब मैंने क्या किया, इसको सेलेक्ट किया और मैं यहाँ पर थ्री डी में वही एक्सट्रूशन मैं यहाँ पर डाल देता हूँ। देखो ये मेरे पास बन गया और ये वाला टूल लेकर देखो इसको ऐसे मैंने, देख रहे हैं आप ये। अब आप यहाँ पर सारे ऑप्शन जो, जो छोटे मोटे ऑप्शन बचे हैं वो मैं यहाँ पर करा देता हूँ। देखो देख रहे हैं आप ये, इन सब चीज़ों को हम कर सकते हैं। इससे हम देखो यहाँ से जूम इन जूम आउट कर सकते हैं, ठीक है, इससे हम पेनिंग कर सकते हैं, देखो ऐसे, और इससे हम जो है इसको मूव करा सकते हैं कहीं भी, ऐसे मूव करा सकते हैं, और इसके साथ हम रोल कर सकते हैं, इसके साथ हम जो है ये ऑर्बिट कर सकते हैं। ठीक है, इतना तो आपको समझ में आ गया। अब देखो नीचे क्या क्या चीज़ें आपको मिलती है, देखो यहाँ पर, यहाँ देख लीजिए। देखो सबसे पहले आप देख रहे होंगे थ्री डी लेयर, देखो थ्री डी जो लेयर का नाम है थ्री डी, थ्री डी। अब देखो थ्री डी फ्रंट इन्फ्लेशन मटेरियल, ये थ्री डी का फ्रंट इन्फ्लेशन मटेरियल है। मैं अभी आपको और थ्री डी के जो वो थे ना ऑप्शन वो करके दिखाता हूँ। डबल क्लिक करता हूँ इस पर, यहाँ पर डबल क्लिक, ये खुल जाएगा। तो देखो ये प्रीसेट आप देख लीजिए। प्रीसेट में सबसे पहले देखो ये प्रीसेट आपको पता ही है, प्रीसेट नॉर्मल है। ये प्रीसेट देखिए आप, देखो बेबल बन गया, देख रहे हैं आप। देखो मैं थोड़ा सा इसको इधर कर लेता हूँ, आपको और क्लियर होगा। देखो ये देख रहे हैं बेबल बन गया, थोड़ा जूम करें और क्लियर होगा। देखो है, यहाँ से हो गया देखो ये बेवल। और देखो अब अगर आप इसको ये करते हैं, देखो ये देखो किस तरह से आपका चेंज हो रहा है, ये बेवल के ऊपर काम हो रहा है। देखो राउंडेड बेवल, देखो ये बेवल, और खाली बेवल चाहिए आपको तो ये खाली बेवल आ गया, ठीक है। इसके अलावा नीचे भी आपको बहुत सारी चीज़ें मिलेंगी। देखो ये देखो <laughs> अंदर की तरफ, देखो ये देखो पीछे, और देखो पीछे की तरफ, है ना। तो डिफरेंट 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 यहाँ पर क्या है, अलग अलग आपके प्रीसेट बने हुए हैं, तो इन प्रीसेट्स पे आप काम कर सकते हैं। इसके अलावा देखो यहाँ पर आपको रीसेट डिफॉर्मेशन मिल जाएगा, रीसेट डिफॉर्मेशन, डिफॉर्मेशन रीसेट हो जाएगा अगर आप करना चाहें तो। इसको करेंगे तो छोटा रहेगा, ये रीसेट डिफॉर्मेशन का है। इसके अलावा एक्सट्रूड विड्थ यहाँ से चेंज कर सकते हैं, देखो कम ज़्यादा कितनी करना चाहते हैं वो आप यहाँ से कर सकते हैं। यहाँ से बाय डिफ़ॉल्ट जो आप करना चाहते हैं वो आप कर सकते हैं। देखो ये मुझे सही लगता है, इतनी इतनी ठीक है। और इसके अलावा देखो ये देखो डिफॉर्म, डिफॉर्म में चलते हैं। डिफॉर्म में जाने के बाद देखो यहाँ पर आप देख रहे होंगे रीसेट डिफॉर्म, डिफॉर्म को रीसेट आप कर सकते हैं। और रीसेट करने के साथ साथ आप यहाँ पर डेप्थ कम ज़्यादा कर सकते हैं, ठीक है। ट्विस्ट आप करना चाहें ट्विस्ट तो ट्विस्ट कर सकते हैं, पीछे की तरफ देखो ट्विस्ट आप कर सकते हैं। जैसे फाइव डिग्री ट्विस्ट कर दिया मैंने, एंटर करें, देखो फाइव डिग्री ट्विस्ट हो गया। आप जैसे फिफ्टीन डिग्री ट्विस्ट, ट्विस्ट करना है फिफ्टीन डिग्री ट्विस्ट हो गया, तो ट्विस्ट आप कर सकते हैं इसमें, ठीक है। इसके अलावा टेपर आप कर सकते हैं, टेपर कम करना चाहते हैं, मतलब टेपर नाइन एट्टी परसेंट टेपर कर दिया, देखो कम हो गया टेपर। अब देखो घुमा के आप देख सकते हैं, देखो टेपर कम हो गया नहीं हो गया, देखो ऐसे। तो टेपर आप कम कर सकते हैं, ज़्यादा कर सकते हैं, एक सौ दस परसेंट टेपर करना चाहें एक सौ दस परसेंट टेपर हो जाएगा, ठीक है। तो आप हंड्रेड परसेंट रहने दीजिए, ठीक है। ये बैंड है, देखो ये सीर है। अब बैंड में आप देखो यहाँ से बेंडिंग कर सकते हैं, देखो ऐसे मैं कह रहा हूँ, देखिए इस तरह से बेंडिंग कर सकते हैं, जैसा कि मैंने आपको करके दिखाया था बेंडिंग। अब देखो एक्सट्रूड, एक्सट्रूड बढ़ाओ, देखो बेंडिंग होगा, देखो यहाँ पर बेंडिंग, देखो ये घूम के बेंडिंग आके देख रहे हैं आप, देखो ऐसे बेंड कर सकते हैं आप, ठीक है। तो बेंडिंग अगर आपको करना है तो यहाँ पर बेंडिंग भी आप यूज़ कर सकते हैं, और आप इसको जीरो कर दें बेंडिंग को तो जीरो बेंडिंग हो जाएगी, ठीक है। और यहाँ पर आप एक्सट्रूजन को कम कर सकते हैं इस तरह से, तो इस तरह से आप बेंडिंग कर सकते हैं। और इसके अलावा देखो यहाँ पर वर्टिकल एंगल वाई पे या एक्सिस पे किस पे बेंडिंग करना चाहते हैं, ये करते हैं सीर कर सकते हैं, शीयर, सीर आप कर सकते हैं। देखो ऐसे सीर अगर आपको करना हो तो देखो इस तरह से सीर कर सकते हैं, देखो ये देख रहे हैं आप, किधर को भी आप सीर कर सकते हैं, बेंड कर सकते हैं, सीर कर सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है आप क्या करना चाहते हैं, ठीक है जी। तो ये आपका क्लियर हुआ। इसके अलावा देखो ये है कैप, कैप में आप जाइए और कैप में आप जाने के बाद यहाँ से आप कैप को सेट कर सकते हैं। कैप मतलब ये और पीछे का कैप। और इसमें देखें आप अगर कैप को आपने सेटिंग करना है, जैसे मान लीजिए स्ट्रेंथ बढ़ानी है, देखो स्ट्रेंथ बढ़ाई, देखिए देखो कैप की स्ट्रेंथ बढ़ रही है, देखो यहाँ से देखो ये राउंडेड कैप हो रहा है, ठीक है। अब यहाँ से आप अगर बताएंगे कि भाई किस तरह का कैप चाहिए तो वो यहाँ पर उसका इफेक्ट पड़ता है। विड्थ देखो, बेवल विड्थ देखो, इसका इफेक्ट यहाँ से पड़ेगा आपका, देखो ये जो भी आप करेंगे। देखो ऐसा कर दीजिए, देखो ऐसा बन जाएगा, देखो ये करेंगे, देखो ये बन जाएगा, जिस तरह का भी आप करना चाहते हैं। ये नॉर्मल हो गया, देखो ये हो गया, देखो इस तरह से, है ना। तो आपको जो चाहिए वो आप यहाँ से ऐसे कर सकते हैं, इस तरह से। तो ये आपका यहाँ पर आप कंटूर कर सकते हैं बेबल के साथ, बेबल यूज़ करके। तो ये आपका, आप इसे जीरो जीरो कर दें, एंगल ना करके, और इसको भी आप स्ट्रेंथ को जीरो कर सकते हैं, ठीक है जी। ये क्लियर हुआ। इसके अलावा देखो ये है आपका ट्रांसफॉर्मेशन यानी कोऑर्डिनेट, कोऑर्डिनेशन, कोऑर्डिनेशन में आप जाकर इसे कोऑर्डिनेट कर सकते हैं। एक्स एक्सिस वाई एक्सिस पे कोऑर्डिनेट कर दिया, देखो भी रीसेट कर दिया, जेड एक्सिस पे सब रीसेट कर दिया, ठीक है। और रीसेट कोऑर्डिनेशन एक साथ भी कर सकते हैं। मूव टू ग्राउंड कर दिए, मूव टू ग्राउंड। अब देखो नए सिरे से जो था वैसा का वैसा डिफॉल्ट हो गया। अगर कोई सेटिंग गड़बड़ हो जाए तो यहाँ से आप डिफॉल्ट सेटिंग कर सकते हैं। इसको आप थोड़ा सा घुमा लीजिए, देखिए अब देखो ये भी अगर आपके पास है, देखो ये वाला ऑप्शन है आपके पास, और इसके साथ ही आप वो वाला कर भी लाना चाहते हैं, यानी रोल भी करना चाहते हैं, तो ऑल्ट दबा लीजिए। ऑल्ट दबाने से देखो रोल हो जाएगा। ऑल्ट छोड़ दीजिए, फिर इसको छोड़ दीजिए, फिर इसको रहने दीजिए, है ना। ऑल्ट दबाकर आप रोल कर सकते हैं, देखो ऐसे इस तरह से, देख रहे हैं। ऑल्ट दबाया आपने और ऑल्ट को छोड़ दिया आपने ऐसे, पहले ऑल्ट छोड़ दो और फिर इसको छोड़ दो, फिर देखो ऐसे कर सकते हो। बात समझ गए? तो ऐसे आप ऑल्ट के साथ भी काम कर सकते हो। और अगर आपको जैसे ये घूम रहा है, गलत घूम रहा है ना, जैसे मान लीजिए आपने ऐसे किया इस तरह से और ऑल्ट दबाकर इधर किया आपने और ऑल्ट को छोड़ा, ये हो गया। अगर आपको बिल्कुल एंगल पे, जीरो एंगल पे या 90 डिग्री के एंगल पे ही इसको रोटेट रोटेट करना है तो शिफ्ट दबाकर आप रोटेट कर सकते हैं। शिफ्ट दबाकर देखो, शिफ्ट दबाकर आप ये देखो 90 डिग्री पे हो रहा है रोटेट, और देखो ऊपर करेंगे तो देखो ऐसे जीरो डिग्री पर, इस तरह से भी आप कर सकते हैं शिफ्ट के साथ। तो ये कोऑर्डिनेशन को आप चेंज करने की बात हो गई, समझ गए। अब हम बात करते हैं मटेरियल की। तो मटेरियल में चलते हैं। देखो यहाँ पर देखो three D front inflation material, इस पर आप डबल क्लिक करें। जैसे ही डबल क्लिक करेंगे देखो मटेरियल्स खुल जाएंगे। अब मटेरियल्स में जाने के बाद आप देख सकते हैं कि जैसे ये फ्रंट का है ना, इसका कलर चेंज करना है आपको, तो देखो यहाँ से कलर चेंज कर दो, देखो कलर चेंज हो जाएगा। देख रहे हैं आप, ये ऐसे कलर चेंज हो गया, फ्रंट का कलर चेंज, ठीक है। अगर आप मटेरियल डालना चाहते हैं तो मटेरियल डाल सकते हैं। देखो ये रफनेस वगैरह सब इसी की है, इसी की सेटिंग है, जो भी आप करना चाहते हैं, मेटेलिक करना चाहते हैं, ठीक है, रफनेस करना चाहते हैं, ये सब इसी की सेटिंग है, इसको आप ना छेड़ें। यहाँ पर मटेरियल्स बने बनाए भी मिल जाएंगे आपको, मटेरियल्स डिफरेंट डिफरेंट मटेरियल्स मिल जाएंगे। देखिए ये फ्रंट के मटेरियल आपने यहाँ पर ये कलर कर दिया तो ये हो गया। आप देखो यहाँ पर ये कर दीजिए, देखो ये हो जाएगा। देखो जो आप करना चाहते हैं वो यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है, जिस तरह से भी आप करना चाहते हैं। इसके अलावा देखो ये ये पीछे का जो बेबल है इसके ऊपर मटेरियल अगर आप चेंज करना चाहते हैं, इसके ऊपर मटेरियल चेंज कर सकते हैं। देखो आप यहाँ पर जाएं और देखो इधर आकर इसके मटेरियल को आप चेंज कर सकते हैं। अब इसका मटेरियल क्या है, देखो ये है थ्री डी एक्सट्रूशन मटेरियल, ये है, इस पर आप डबल क्लिक किया, ये खुल गया देखो। और यहाँ पर जाकर आप मेटल कर सकते हैं, देखो मेटल कर दो, यहाँ पर देखो ये क्या है, मेटल, मेटल कर दिया आपने तो देखो ये इसके ऊपर मेटल अप्लाई हो गया। देख रहे हैं आप, मेटल अप्लाई हो गया। देखो यहाँ से जाए, देखो ऐसे, ये देखो मेटल जैसा लग रहा है बिल्कुल। अगर आपको इसको भी मेटल जैसा चाहिए, ये भी मेटल जैसा चाहिए, तो इसको भी मेटल यूज़ कर दीजिए। इन्फ्लेशन मटेरियल पे जाइए, इस पर भी आप मेटल यूज़ कर लीजिए। देखिए पूरा ही मेटल का बन जाएगा। देखो ये थ्री डी, ये देखो कंप्लीट मेटल का थ्री डी बन गया है ना। ये देखो, ये देखो मेटल ही मेटल पूरा। <laughs> तो इस तरह से आप मटेरियल्स यूज़ कर सकते हैं अपनी मर्जी के, जैसे जैसे मटेरियल्स आप यूज़ करना चाहते हैं यहाँ से, ठीक है। ये ब्लैक बैक का मटेरियल जो बैक में है, इसका मटेरियल भी चेंज करना चाहते हैं वो यहाँ से हो जाएगा बैक मटेरियल। देखो यहाँ से बैक इन्फ्लेशन मटेरियल यहाँ से चेंज कर सकते हैं, ठीक है जी। तो समझ में आया आपके किस तरह से हम इसको यूज़ कर सकते हैं, मटेरियल्स को चेंज कर सकते हैं, ठीक है। और पीछे की अगर आप लेयर पे चले जाते हैं तो लेयर पर तो जाकर आप ये लेयर होती है, एक नॉर्मल थ्री डी लेयर है, उसके बाद आप नीचे कुछ भी रखें, ये आप अपनी मर्जी से कर सकते हैं। अब मैं आपको फटाफट कुछ और चीज़ें बता देता हूं और इसको ख़त्म करते हैं। वैसे ये देखो थ्री डी के अंदर जितने ऑप्शन हैं, ये बहुत सारे ऑप्शन हैं, जैसे पेंट करना, अलग-अलग प्रोजेक्शन करना, पेंट अलग-अलग हाइट, ओपेसिटी, रफनेस, ये जो वहाँ पर मिल रहे थे वो सब चीज़ें यहाँ पर मिल जाएंगी। ग्रुप करना, दो तीन अगर लेयर हो तो उनको ग्रुप करना, मूव करना, ठीक है, ये सब सारी चीज़ें आपको मिल जाती हैं। मैं आपको फटाफट इसके अंदर जो चीज़ें मिलती हैं इनको आप करके दिखाता हूँ आपको, जल्दी से तेज़ी से आपको करके दिखा देता हूँ। मैं यहाँ पर क्लोज कर रहा हूँ, नो कर दिया मैंने, और मैंने यहाँ पर न्यू फाइल ले ली। न्यू फाइल लेने के बाद देखो यहाँ पर आए, और आने के बाद देखो अब हम चलते हैं थ्री डी में। थ्री डी में जाने के बाद यहाँ से हमें बनाते हैं, देखो जैसे कौन, जैसे हमने कौन बनाया तो देखो ये कौन बन जाएगा, देख रहे हैं आप ये कौन, देखो ये कौन बन गया, ठीक है। अब मैं इसको अंडू कर रहा हूँ, कंट्रोल जेड, ऐसे ऐसे। अगर आप इसका कलर चेंज कर लें, पहले मैं कलर चेंज कर रहा हूँ ऐसे, ये कलर चेंज है इसका, और तब ये अच्छा रहेगा ना। तो देखो यहाँ पर कौन बन गया। इसके अलावा देखो ये क्यूब रैप तो बन गया, आप देखो क्यूब बना सकते हैं, ऐसे क्यूब बन जाएगा। देखो ये क्यूब, देखो ये क्यूब बन गया, ठीक है, ऐसे क्यूब आप बना सकते हैं। इसके अलावा देखो यहाँ पर आप इसमें बना सकते हैं सिलेंडर, सिलेंडर बना सकते हैं। देखो सिलेंडर बन जाएगा, देखो ये सिलेंडर बन गया, ये थ्री डी सिलेंडर है, ठीक है जी। इसके अलावा आप यहाँ पर बना सकते हैं हैट, हैट बना सकते हैं। देखो ये हैट बन जाएगा, देखो हैट आपको ये थ्री डी हैट बन गया। देखो इस पर अगर कोई भी और फोटो होता तो वो भी इसके ऊपर आता। देखो मैं भी आपको बताता हूँ, ओपन करते हैं फाइल, और ओपन करने के बाद यहाँ से कोई हम फोटो ये ले लेते हैं, ये वाला, ठीक है, ये ले लिया। अब अगर हम हैट बनाते हैं देखो क्या होने वाला है, थ्री डी, और देखो हैट, देखो ये हमने हैट बनाया, तो देखो हैट का टेक्सचर जो है ना उसका इस हैट के ऊपर आएगा, देखो, ठीक है ना। तो इस तरह से हम हैट का टेक्सचर के ले सकते हैं। ऐसी और बहुत सारी चीज़ें इसमें हैं, आप करके देख सकते हैं। देखो पिरामिड है, रिंग है, सोडा कैन है, स्फीयर है, वाइन बोतल, वाइन बोतल बना सकते हैं। देखो ये वाइन बोतल बन गई, देखो यहाँ से ऐसे वाइन बोतल ये बन गई, देखो इस तरह से आप बना सकते हैं। तो ये आपके समझ आ गया होगा किस तरह से ये सारी चीज़ें बनाई जाती हैं, बनती हैं। अब मैं आपको एक और चीज़ बना के दिखाता हूँ, वो है देखो यहाँ पर पेनोरमा है ना, स्फीयर पेनोरमा। अब पेनोरमा क्या होता है वो भी हम देख लेते हैं। तो हमने इसको क्लोज़ किया और क्लोज़ करने के बाद एक फाइल खोलते हैं।
फाइल खोलकर देखो ये वाली फाइल खोल लेते हैं, ठीक है। इस वाली फाइल को खोल लिया हमने और इस वाली फाइल को खोल कर मैं इसमें क्रॉप करता हूँ इसे। देखो यहाँ पर मैं इसको इतना क्रॉप कर लेता हूँ, हाँ ये मैंने क्रॉप किया ऐसे। अब क्रॉप करने के बाद में इसके ऊपर पनोरमा अप्लाई करते हैं। देखो 3D और देखो इस पर panorama, new panorama layer from selected layer click किया तो देखो ये पनोरमा बन जाएगा। देखो अब देखो आप इसको ऐसे मूव करके देख सकते हैं। देखो देखो इधर देख रहे हैं, देखो ये देखो ये देखो देखो पनोरमा फाइल बन गई। देखो इधर जाएंगे, देखो इधर, देखो इधर चारों तरफ, जैसे उधर पनोरमा होता है इधर चारों तरफ घूम घाम के देख लेते हैं। तो ये हो गया पनोरमा। पनोरमा हमने ऐसे बनाया, अगर बहुत ज़्यादा लंबी फाइल हो तो उसको पनोरमा से हम यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। तो गाइज़ आपने देखा 3D का मैंने चार एग्जाम्पल आपको बना के देखे, 3D का मेन्यू मैंने पूरा कंप्लीट किया और 3D के चार एग्जाम्पल मैंने देखे, जिसमें सबसे अच्छा एग्जाम्पल जो मुझे लगा और शायद आपको भी लगा हो वो डायनासोर का लगा होगा। तो किसी इमेज को हम 3D में कैसे कन्वर्ट करते हैं, 3D में कैसे हम इसको मैनिपुलेट कर सकते हैं, ये कितनी अच्छी चीज़ है। 3D का ऑप्शन भी आप यूज़ कर सकते हैं अपने कहीं भी प्रोजेक्ट में, ठीक है। तो गाइज़ इस tutorial में बस इतना ही। कैसा लगा आपको tutorial? अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें और गाइज़ अगर कुछ कहना है तो कमेंट बॉक्स में लिख कर बताएं। गाइज़ अगर आप नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे कि आपको हमारे नोटिफिकेशंस मिलते रहें। तो गाइज़ मिलते हैं नेक्स्ट tutorial में, तब तक के लिए take care and bye bye.